प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने अपने आवास पर पेरेस ओलंपिक में शामिल खिलाडियों से मुलाकात किये उसकी तस्वीर हम आपको सीधे दिखा रहे हैं दिमाग में से निकाल दीजिए कि आप हार करके आए हैं आप देश का जंडा उंचा करके आए हैं और आप कुछ सीख करके आए हैं और इसलिए खेल ही एक ऐसा क्षेतर है दोस्तों कि जहां कभी कोई हारता नहीं है हर कोई सीखता है और इसलिए मैं पहला तो आप लोगों से आगर असे काऊंगा, इसले मैंने जान बुच करके काया हरा हाथ उपर करो, अच्छा हुआ, 80% लोगों ने हाथ उपर नहीं किया, मटलना वो मेरी बात को समझते हैं, जिन्होंने हाथ उपर किया, उननोंने नमृता के कारण किया है, विवेक के कारण किया है लेकिन मैं उनसे भी आगर करूँगा कि हमें ये सोचना नहीं है कि हम पीशे रह गए हैं हम बहुत कुछ सीख करके आए हैं मेरी बात आपको मंजूर है ऐसे नहीं जोर से बताएगे खिलाडी है आप तो अच्छा मैं तो कुछ जानना चाहता हूँ जो मैदान में आपने किया वो तो पूरी दुनिया ने देखा मैदान के सिवाई क्या क्या किया वो बताईए दुनिया के कई प्लेयरों से दोस्ती हुई होगी बहुत कुछ जाना होगा आपको लगा होगा हमारे यहां भी ऐसा उस्ता तो अच्छा होता है ऐसा कुछ हुआ होगा ना तो मैं ऐसा कुछ सुनना चाहता हूं आप लोगों से कौन बताएगा जी सर सबसे पहले नमस्ते आपको एंड लग्स को जब मैं पहली बार मिला तो इतना छोटा था आज काफी बड़ा हो गया जैसे कि टॉर्नमेंट मेरा रहा काफी लंबे मैचिस रहे वहां पर शुरुवात के दिन से तो मेरा ज्यादा करके मेरा फोकस मैच इस पर रहता था बट यह जब भी हमें फ्री टाइम मिलता था हम लोग सबके साथ डिनर करने जाते थे और काफी सारे एथलेट्स महां पर म बड़ी बात थी और जो वो महाँ का महाल था यह मेरा सबसे पहला Olympics था और जो मैं experience किया वहाँ पर वो काफी अच्छा था जैसे कि बड़े stadium में केलना इतना crowd आपको देख रहा है तो first 2-3 matches में तोड़ा nervous भी था जैसे ही tournament चलता गया मेरा वो बेटर होता गया बड़े आइधिंग मेरे एक बहुत बड़ा एक सबस्क्राइब आपको मालूम है या इस बार आप एकदम से सेलिब्रिटी बन गए हो जी सर मेरा matches के डाइम तो मैं फोन प्रकासर ने ले लिया था और बोला कि कि अभी जब तक matches नहीं हो जाते तब तक phone नहीं मिलेगा बट इस उसके बाद काफी लोगों ने support दिया बट मैं यही कहना चाहूंगा मेरा एक अच्छा learning experience था थोड़ा heartbreaking भी था कि मैं इतने close आके रह गया बट मैं आगे आने वाले टाइम में और बैटल करूंगा अपने प्रकाष सर इतने discipline streaks है तो अगली बार बे उड़ी को भेजूगा जरूर सर जरूर लेकिन बहुत कुछ सीखा होगा न क्योंकि देखे मैं बताता हूं अच्छा होता आप जीत कर गयाते होते लेकिन आपके खेल को जिनको पता भी नहीं ये खेल क्या है वो भी गंटों देखते रहते बार बार रिल देखते है जिस प्रकार साब्ने खेला है लोग बहुत बहुत है बीदेश के लोग खेलते हैं नहीं हमारे बत्चे भी खेलते हैं ये भाव पादा हुआ है जी सर, I think वो एक दो शॉट ऐसे मैंने खेले थे जो काफी फेमस हो गए थे बट इंग ओवर आल जैसा मैंने टॉर्णमेंट केला मैं चाहूंगा कि और आगे जो आने वाले बच्चे हैं जो बैंड मिंटन लेते हैं उनको और इंस्पायर करूं और ऐसे ही खेलते रहूं बहुत बढ़ और गर्मी बहुत लगती थी तो सबसे पहले कौन चिलाया था कि यह क्या कर रहा है मोदी बाते दो बड़ी करता है यह यह यही नहीं कमरे में हम क्या करें कौन-कौन फेच इसको सबसे ज़्यादा परिशारी हुई लेकि मुझे पता चला उसके कुछी गंटों में आपकी वो काम भी पूरा कर दिया था सबको मिल गया दाने इसी तुरंथ हां दिखी इतनी ख्याल रखा जाता है खला खिलाडियों काईच का सब लोग तुरंथ एट करते हैं नमस्कार सर मेरा नाम अन्जुम मौटगिल है मैं शूटिंग स्पोर्ट से हूं तो मैं बस ज़नरल एक अथलीट मैंने यह चीज़ एक्सपिरेंस कि जो एथलीट हर दिन एक्सपिरेंस करते हैं कि एकदम खुशी अपना कोई भी गोल अचीव करने में और एकदम से निराशा वो लंपिक्स के टाइम पे इंडिया की परफॉर्मेंस के वज़ा से पूरे देश ने एक्सपिरेंस करते हैं और पूरे देश ने एक्सपिरेंस किया इस दस दिन में और एक इंडिया में स्पोर्स कल्चर बढ़ाने के लिए यह गेम्स बहुत ही अच्छा टाइम पे आई हैं इसके आगे से लोग बहुत अच्छे से हमारी स्पोर्टिंग जर्नी को समझेंगे और जो भी आप लोगों ने ने हिंदुस्तान के हर कौने में वही मियाद था सब लोग अगर थोड़ा सा हलका फुलका दिखता तो यहां बेचेन हो जाते थे वह यहीं पर जैसे कार चलाते हैं अगर हमें ड्राइविंग आता है और पीछे बैठे हैं तो ब्रेक तो आगे वाले को इधर उपर उपर लिचे कर रहे थे स्रीजेस आपने ये रेटार्ड होने का निरए पहले कर लिया था मन में कि क्या था सर नमस्ते था थोड़ा साल से सोच रहा था सर मेरे टीम वालों ने बोल ते भाई कप छोड़ेगा एक उशना था मेरे उपर मुझे ऐसा लग रहा था अबने दो जर दो में पहले बार क्याम में गया और टू तोसन फोर में फर्स्ट इंटरनाशनल खेला जूनिटी में तबसे खेल के आ रहा हूं तो मैंने सोचा बीस साल से अपना देश के लिए खेल रहा हूं तो एक अच्छा प्लाटफॉर्म से रिटेंमेंट लेना है तो ऐसे एक प्लाटफॉर्म है सर जहां पर पूरा दूनिया अपना फेस्टिवल मनाता है तो सोचा इससे अच्छा तो मोका मिलेगा ने इसलिए तो एक अच्छा डिसेशन लेकिन मैं बताता हूं कि यह टीम आपको तो मिस करेगी करेगी लेकिन टीम ने आपकी बिदाई शां क्योंकि हमारे थोड़ा हाड हब था जब सामलव सेमि फाइनल हार थे क्योंकि यह टीम जब पारिस के लेगा था प्रच के ले लिए फाइनल कहले लए thoroughly जबować हैंदे मिलेगा सब से तो तो ऑर्द लगा में झाखर जब लगई खर्द से लिए उज़ लगा सब लाट अथरा मेरे लिए साथ दिया मेरे साथ दिया और हम लोगों ने मैंने स्पेशली वो पोडियम से अपना टीम को थैंक यू पॉल और गुडवाई बोला सव आजा मुझे बताई भैजब यह आपको बृटन के सामने दस लोगों के भरोसे लड़ना था तब क्या इने शुरू में ही द कार्ड होगा था हमारे प्लेयर को एंड बट इंग जो कोचिंग स्टाफ है मारे उनने काफी हल्प किया हमारी और हम विजुलाइज करते थे हार सिच्वेशन को क्योंकि अलम्पिक में कुछ भी हो सकता है सर प्लाइजली तो मारा माइंड़ साथ कि अगर हम ऐसी कोई सिच् वो मेंटैलिटी थी कि इनसे वो देड़ सो साल से जली आ रही है तो बिलकुल यह सर और था कि मन में के नहीं हम यह मैच जीतेंगे आज तो बहुत अच्छा रहा कि वानन ड्रा रहा सर उसके बाद शूटर पर हम जीते हैं तो एक वो क्योंकि यह ऐसा कभी सारी हिस्ट्री म में नहीं हो ऐसा अलम्पिक में एक और खुशी की बात ही कि हमने जो अस्ट्रेलिया को रहा है सर वह भी हमारे लिए बहुत बड़ी बात ही कि 52 यह के बाद हमने बड़े प्लैटफों में अस्ट्रेलिया को रहा है वैसे भी आपने सारे रेकॉर्ड दोड़े हैं 52 साल के दो है मैंने तो मिर मंड पापा दस साल के चले जढ़े घर देस को भड़े थे पिर बस यही सपना था कि औरो अलम्पिक मेडलाई और मेरा भी यही रही सपना आ पई ओ्लम एड़ी मेडल देना देसको तो बस यही सोच क e practice करते रहे और1 और अभी तो गर गई नीजिए अजिए अब बोलते हम बरबाद देते कुछ भई गरजा के चूर में खांगे अच्छा अच्छा आजए जैसे हमारे सरपंज साब का निकनेम है ऐसे आप में से और कौन है जिसके असे निकनेम है प्रणाम सर में श्रेशी सिंगु और वरतमान में बिहार से विधायक भी हो तो सब टीम के सब लोग विधायक दीदी करते हैं जी सर तो सरपंज भी है विधायक भी है अच्छा आप में से मैंने देखा है कि इन दिनों काफी समय है मोबाइल पर चिपके रहते हैं ऐसा है क्या सही है मेरी जानकरी रिल्स देखते हो रिल बना रहे जाए है कितने लोग है जो रिल बना रहे हैं एक मैसी देना चाहूंगा क्योंकि सारी टीम ने हमने डिसाइड किया था कि थरुआ उट लंपिक हम मंभाईल फून यूज नहीं करेंगे वाश आवाश रहाध यह जिए तो बिल्कु अ क्योंकि क्योंकि सर अगर कोई दोनों एफेक्ट करते हैं तो हमारा मारा माइंड सैट था कि हम एसे टीम हमने डिसाइड किया कि हम बिल्कुल शोचल मीडिया यूज नहीं करेंगे यह अच्छा कि आप लोगों को भी आप बताएं कि उससे जितना दूर रहें अच्छा ही है वरना ज्यादा लोग उसे में उ लाते गोल्ड भी ला सकती थी पर वो मेरा बैड लग था देन अच्छा नहीं तो सर्वाएं लोज हो गई तो उमर बहुत चोटी है बहुत करना है और हर्याना की मिट्टी एसी हैं करके दिखाओगी प्रादान मंत्री जी नमस्कार मुझे लगता है कि इस बार हमारी पुर गेम्स में से तीन चार मेजर इंजरी होती है जिनकी ऑपरेशन करनी पड़ती है पर इस बार फॉर्चुनेटली सिर्फ एक था तो वो अची बात थी एक सीखने का था कि जबी ओलिम्पिक के जो विलिज में जो पॉली क्लिनिक रहता है उसमें थोड़ी फसलिटी रहती है पर इस बार हमने सब जो विलिज में ही विलिडिंग में ही रहती ही और इसले घटै काफी थो एक रहती हो कुछ भी रिकावरी करना था बढ़ इंजरी मैंजमेंड करना था प्रेपरेशन भी जो करना था वह बहुत ही आसानी से कर सके ए इंट बहुत सारे एक में झाली पॉ करते गए तो हम सपोर्ट दे सकेंगे हमारे अथलीग को देखें साब डॉक्टर ने मुझे बहुत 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 बात बात बताई कि इस बार हमारी टीम में पहले के तुलना में मिनिमम इंजरी इंजरी कम हुई है इसका मतलब है कि खेल की हर चीज में आपके एक्स्प्रोट कभी कभी डेमेज कर देता है यह सिद्ध हो रहा है कि आप लोगों ने खुद अपने आपको तयार किया है और चोटे-मोटे जर्क आए भी पथेनाई आई तो भी आपके बाड़ी को आपने ऐसा बनाया है कि आप मेजर इंजरी से बच गए हैं तो मैं पका मानता हूँ काफी ट्रेन किया होगा अपनी बाड़ी को काफी महनत की होगी तब जाके यह हुआ होगा तो इसके लिए तो आप सब बढ़ाई के पात रहें साथिवां मेरे साथ हमारे मनसुग मानवया जी है खेल राजमंत्री बहन रक्षा खरसी जी है हमारी खेल जगत में जिनों ने इसका नाम रोशन किया पीटी विशा जी है परिश से आप सब बापिस आए हैं आप सब का और आप सब के साथियों का भी मेरे हां रदय से बहुत-बहुत स्वागत है मैंने जिस उमंग से आपको परिश के लिए बिजाई दी थी उतने ही उमंग से मैं आएद आपका फिर से स्वागत कर रहा हूँ और इसका कारण ये नहीं है कि कोई मिडल का टेली कितना हुआ उसका कारण ये होता है कि विश्व भारत के खिलाणियों की तारीब कर रहा है उनके होसले, उनके discipline, उनके behavior मेरे कानों पर सब जगह से बाते आती हैं और ये सुनता हूँ तो बड़ा गर्व होता है कि मेरे देश के खिलाणी मेरे देश के लिए ही खेलते हैं मेरे देश के नाम को रती भर भी खरोज आ जाए कि मेरा देश का एक भी खिलाडी नहीं चाहता है और यहीं हमारी सबसे बड़ी पुझी है और उसके लिए यह पूरी टीम बहुत बहुत बधाई के पात्र है साथियों आप सबने पूरी दुनिया में भारत की तिरंगे की स्थान बढ़ा करके देश वापस लोटना और मेरे निवास पर आपका स्वागत करने का मुझे अवसर मिलना मैं इसे मेरा अपना गवरों मानता हूँ और पेरिस जाने से पहले जो जाते हूं उनको भी पताफ होता है कि हमें अपना बेस्ट देना है और मैंने हमेशा यही कहा है सबको कि आपको अपना बेस्ट देना है और अपने दिया है दूसरी बात है हमारे खिलाडी उमर में बहुत छोटे हैं और अभी से यह अनुभों मिला है तो आगे हमारे पांस एक लंबवी समय है अधिक एचिव करने का और वो आप जुरू करेंगे इस अनुभों का लाब देश को मिलेगा साथ जब पैरिक्स ऑलिम्पिक्स भारत के लिए कई माईनों में आइतिहासिक रहा है इस ऑलिम्पिक्स में देश के लिए जो रेकर्ड्स बने वो देश के कोटी कोटी नवजवानों को प्रेर ना देंगे आप देखिए ओलिम्पिक्स के करीब सबास सौल साल के इतिहास में ये मनु हमारी पहली बेटी ऐसी है जिसने भारतिय खिलाड़ी की रूप में इंडिविजिल इवेंट में दो मेडल जीते हैं हमारा नीदज पहला ऐसा भारतिय खिलाड़ी है जिन्होंने इंडिविजिल इवेंट में गोल और सिल्वर जीते ओकी में भारत ने 52 साल बाद लगातार दो बार मेडल जीते अमन ने केवल 21 साल की उमर में मेडल जीत करके देश को बिलकुल इतना प्रसंद कर दिया है और अमन के जीवन के विशे माज देश जानने लगा है तो उनको लग रहा है कि भई व्यक्ति के जीवन की कठिनाईयों से भी इंसान अपनी आत्रा को सपन को संकल्ब को सिद्ध कर सकता है कठिनाईय अपने आप अपनी जेगा पर रह जाती है और मने करके दिखाया है विनेश पहली ऐसी भारतिय बनी जो कुस्ति में फाइनल तक पहुँची ये भी हमारे लिए बड़ा गर्व का विशे है ऑलिम्पिक्स में साथ सुटिंग इवेंट्स में इंडियन शूटर्स फाइनल्स में पहुँचे और ये भी पहली बार हुआ है इसी तरह तिरंदाजी में धीरज और अंकीता पज़क के लिए खेलने वाले पहले भारतिय तिरंदाजी बने और लक्ष हमारा लक्ष सेन आपके मैच ने तो पूरे देश का जोज बड़ा दिया है हमारे लक्ष भी ओलेंपिक में सेमी फाइनल तक पहुंचने वाले एक मात्र पूरुस बैंड मिंटन खेलाड़ी बने हैं हमारे अमिनाज शाबले इसने स्टिपल चेज के फाइनल में क्वालिफाई किया इस फॉर्मेट में ये भी फरस्ट नहीं रहा साथियों हमारे जादातर मेडलिस्ट जैसा मैंने का आपने ट्वेंटिज में हैं बहुत छोटी आविक हैं आप सभी बहुत हुआ हैं आपके पास बहुत समय है बहुत उजजा है और ये भी सही है कि टोक्यों के और पैरिस के बीच में नॉर्मली चार साल का समय रहता है इस बार तीन साल का ही समय था तो हो सकता है आपको एक साल और अगर मिला होता प्रक्टिस का तो शायद आप और नहीं कमाल करके दिखा देते हैं अभी लंबी केरियर में आप कई बड़े टूर्णामट खेलेंगे खेलना बन नहीं करना चाहिए गुरुकना भी नहीं एक भी मैच छोड़नी नहीं चाहिए यह युवा दल इस बात का प्रमाण है कि स्पॉर्ट्स में भारत का भविश्य कितना उज्वल रहने वाला है मुझे विश्वाद है पैरिस ऑलिम्पिक्स भारतिय स्पॉर्ट्स की इस उडान के लिए एक लॉंच पैड साबित होने वाला है यह टर्निंग पॉइंट है अमारा उसके बाद विजय ही विजय है दोस्तों हम रुकने वाले नहीं है तात्यों आज भारत अपने हां वर्ल क्लास पॉर्ट इको सिस्टिम डेवलप करने की प्रात्विक्ता दे रहा है ग्राट सुर्ट से आने वाले खिलाडियों को उनको तराशना उनको तराशना यह भौत जरूरी है हमने गाउं गाउं शहर शहर से युगा प्रतिभाओं को आगे बढ़ाने के लिए खेलों इंडिया से निकले हैं 28 खिलाडी इस ओलेंपिक समू का हिस्सा बने हैं अमन है अनंद जीत है दीरज है सर्व जोध है इन सबने खेलों इंडिया एथलेट के रुप में अपनी जर्नी शुरू की थी और इससे हुआ यह हैं कि खेलों इंडिया में खेलना और जी भरके जीत इसना यह एक बहुत बड़ा एहम हिंदुस्तान का कारकम बन चुका है जी मैं इसको मैं मानता हूं मैं खेलों इंडिया को और तबज्जु देनी और ताकत देनी है उसी में से हमें अच्छे नए आपकी तरह ही खेलों इंडिया एटलेट्स की एक बड़ी फोच देश के लिए तयार हो रही है हमारे खिलाडियों को सुभी धाओं और समसाधनों की कमी न पड़े ट्रेनिंग में दिक्कत ना आए इसके लिए बजेट भी लगातार बढ़ाया जा रहा है सबको पता है कि किसी भी खिलाडी के लिए जादा से जादा कंपुटिशन में हिसा लेना कितना आवश्यक है मुझे संतोज है कि आलेम्पिक से के पहले आपको अनेकों इंटरनेशनल कंपुटिशन का एक्सपोजर मिला है इतने सारे कोच और एक्सपर्ट्स डाइट उपकरण और कोचिंग सब पर इतनी बारिकी से ध्यान वर्ल क्लास फसिलिटी देने का प्रयास इस तरह की जुविधाओं के बारे में हमारे यहां पहले सोचा नहीं जाता था खेलाड़ी अपने नशीब पर मेहनत करता था देश के लिए कुछ करके आता था लेकिन आप पूरी एकोसिस्टिम बनी है यह केवल स्पोर्ट्स में देश की नितियों का बडलावा इतना ही नहीं है यह उस भरोसे का प्रतिक भी है जो देश अब अपनी युवापीजी पर बहुत जादा भरोसा करता है उसकी अभिव्यक्ति है आप सब देश की युवाओं के लिए बहुत बड़ी प्रेणा है मैं मानता हूँ आप मैंसे हर किसी के बारे में देश को देश की युवाओं को जानना से जादा जानना चाहिए यहां भी मेरी इच्छा है कि मैं हर किसी का नाम लेकर उसकी चर्चा करूँ विश्यशकर मारी बेटियों पिछलि बार के तरह इस बार भी बेटियों नहीं ऑल्लेंपिक में भारत की जीत का श्रीगनेश किया है मनु को जीस तरह पिछली बार तक्नीकी कारणों से निराश होना पड़ा था फिर उन्होंने जो वापस ही की अंकीता ने जीस तरह सीजन का अपना सर्य और स्रेश प्रदशन किया मनी का बत्रा और स्रीजा अकुला ने भी सबका ध्यान खीचा है इसी तरह बाकी खिलाडी भी रहें खासकर नीरज ने अपनी लगन और अनुशासन में जीस तरह कंसिस्टन सी दिखाई है स्वपनील ने कठिनायों को पार कर जीस तरह मेडल जीता है होकी में हमारे सर्पन साब उनके टीम ने दिखा दिया कि भारत की ताकत क्या है पियार स्रीजेस ने ये बता दिया है कि दवाल क्यों है जो मेडल जीता या जो एक पॉइंट या कुछ सेकंड से चूका उस सब ने एक ही संकल पर दोराया ये सिलसला गोल्ड से पहले नहीं रुकेगा मैं मानता हूं इससे देश के युगाओं को बहुत कुछ सिखने को मिलेगा साथियों हमारा भारत ट्वेंटी थर्टी सिक्स अलम्पिक्स की मेजबानी हासिल करने के लिए तैयारी कर रहा है बनाजवी वहां भी लाल के लिए से भी बोला है हम पूरी तैयारी कर रहे हैं ऐसे में कई ऐसे एसलिट्स जो पिछले ऑलम्पिक्स में भी खेल चुके हैं उनके इंपूट बहुत महत्तुपूँ है आपने वहां बहुत कुछ अब्सर्व किया होगा बहुत कुछ देखा ह होगा ऑलम्पिक की प्लानिंग से लेकर की वहां की ववस्ताओं तक स्पॉर्ट्स मेनेजमेंट से लेकर इमेंट मेनेजमेंट तक आपने अनुहाव अपने अब्जिर्वेशन्स हमने इसको लिखी देकर रखना चाहिए उस सरकार को साजा करना चाहिए तागि हमें 20-30 सिक के खिलाड़ी देख करके आता है उससे और जो कमी नजर आती है वो भी हमें 36 के तैयारी के लिए काम आएगी तो एक प्रकार से आप मेरी 36 की टीम के फोजी है आप सबको मेरी मदद करनी है ताकि हम 20-30 में दुनिया में अब तक नहुआ हो ऐसा ओलम्पिक करकर के बैजबान मैं चाहूंगा कि खेल मंत्रा इसके लिए एक ड्राप बनाए और सभी खिलाडियों से उनके डीटेल में फीड़बैक लें उनके सुझाव लें तो हम जुरूर तैयारी अच्छी तरह कर पाएंगे साथ यह भारतिय स्पोर्ट में और कैसे इंप्रमेंट हो सकता है इसे आइडियाज भी दिए जो चीज खिलाडी बता सकता है जो चीज कोच बता सकता है वह मैनेजर लोग नहीं बता सकते हैं अर इसलिए आप छे इन्पूट बहुत जरूरी है आपके आइडिया बहुत जरूरी है आप पर भविश के खिलाडियों को मोटिवेट करने उन्हें आगे बढ़ाने का विदाई तो है और लोग तैयार होने चाहिए आगे बढ़ने चाहिए आप सोशल मीडिया स्पेसेज पर युवाँ से जूड सकते हैं जूडते भी हैं करत सब्सक्राइब करें खेल मंत्रा लग दूसरी संस्ताय भी इस तरह से इंट्रेक्शन सेशन आयुजित करवा सकती है अलग-अलग ग्रूप के लोगों के साथ तो यह लोग अपने अनुफ़व शेयर करेंगे मेरे सामने शायद बोलते नहीं लेकिन बाहर को बहुत कुछ ब मिलने का उसर मिला और जब आप आएं और मैं आपको ऐसे ही जाने दू तो तो फिर बात अधूरी रह जाएगी और इसलिए मैं तो कुछन कुछ आपके जिम में काम छोड़ने ही वाला हूँ और पहले भी जब भी मैंने आपको कुछ कहा है आपने जुरूर उसको पूरा करने का प्रयास किया है तेगि जो साथी टोक्यो अलम्पिक के बाद आये थे उन्हों मैंने स्कूलों में जाने और वहाँ से मिलने का अगर किया था और उन्होंने किया था उसका लाब भी आप भी उससे जुड़े अपनी मा को लेकर के पैड लगाई है पैरिस को भी आतीजिए और पैड लगाई है अगर मा नहीं है तो मा की तस्वीर लेकर के खड़े रही हो पैड लगाई है आप ऐसे जादा तर खेलाडी गाउं की पुरुष्ट भूमी से हैं सामान्य परिवार की पिश्ट भूमी से हैं आपने पैरिस में भी देखा है और इस बार के पैरिस के अलिम्पिक की विश्टता थी परियावण को प्रमोट कर रहे थे उन्होंने एन्वार्मेंट फ्रेंडी सारा वहां पर एको सिस्टिम डेवलोग किया था आप भी अपने गाउं जाए तो वहां के लोगों को नेचरल फार्मिंग प्राकुर्टिक खेती केमिकल फ्री खेती हमारी धरती माता की भी रक्षा हमको करनी है ये बात उनको बताईए और इन सब के साथ दूसरे नवजवान साथ्यों को पॉर्स के जुढने के लिए करना चाहिए फिटनेस के तरफ आप ही उनको गाइड कर सकते हैं और मैं मानता हूं कि इससे बहुत बड़ा लाग होगा साथियों मुझे विश्वास है आप सब सदा सरवदा देश का नाम रोशन करेंगे विक्सित भारत के हमारी आत्रा युवां प्रतिभाओं की सभलता स से और ज्यादा खुबसरत बनने वाली है इसी कामना के साथ मेरी फिर से एक बार आप सब को बहुत बहुत शुब कामना हैं मेरे लिए आप सब एचीवर हैं आप मैंसे कोई ऐसा नहीं है जिसने कोई एचीव नहीं किया है और जब मेरे देश से ऐसे नवजवान कोई एची कर लेता है